हपिया देवी क्या बाद है क्या बाद है तुमने थाबित कर दिया कि तुम सही माइने में कलाकार हो वा रेसम पाल क्या बता है हमें हपिया देवी का नित्य देखकर रेसम गली की याद आ गई है दो आ है मतलब लखनों में फंकारों की कमी नहीं हैं मतलब क्या बाता दंहरा हम हपिया दीवी की थारीफ में क्या बोले हम मंतरी जी आप खुश तो हम खुश मंतरी जी आपने मेरी कला की कदर की इसके लिए आपका धन्यवाद आपका बहुत बहुत धन्यवाद आपका तहे दिल से धन्यवाद अपुसर तुम करमिशनर, मजग बना रखा है 15 अगस के दिन हमको बुला के लूंगर बेख करवा रहा है हो साब हमाई अचल में कैसे समझाएं साड़ अपुसर पूरी ये क्या मजग लगा रखा है हमारे प्रोग्रम में आज मंतरी जी आए है और तुम लेडिस कॉस्ट्यूम पहन कर डांस कर रहे हो हपुसर आज तुम्हारी वज़े से सब के सामने मेरा सर शरम से जुक गया पूरे डिपार्टमेंट की नाक कटवा की तुम्हें रख दी है मैं अभी क्या भी मैं तुम्हें सेस्पेंड करता हूं कि अब एंटिंशन प्लीज? हलो रिस्पेक्टग कमिष्णर अंकल और मंत्री अंकल और बाकी सबी लो मैं हुदरोगा अपुछी चोटी बेटी चम्ची अचली आज मेरी मम्मी ही यह बखत करने बादी थी लेकिन उनके पैर में मोच आजे और पापा के पास कोई ऑप्शन नी था कोई यह एँ पर अच्छी क्लासिकल डांसर मे भी नी ती तो पापो कर पर पर फुपरॉम करना बड़ा कितना अच्छा परफॉर्म कियानों उने, मतलब ऐसा लगा था कि कोई बड़ी कला का डांस कर रहे हूँ, जब तक आप लोग को यह नहीं पता था कि यह औरत नहीं आदमी है, तब तक आप लोगों ने तालिया बजा ही ना, मतलब आप लोगों ने की डांस की तारीफ करी ना हम तो और आधमें में बराबरी की बात करते हैं, और डांस तो एक कला है, इसमें जो दोनों का बराबर का हक होना चाहिए मंतरी अंकल, मेरे पापा की नियत बहुत साफ है वो तो बस ये चाहते थे कि आज कोई गड़बर ना हो वो तो बस ये चाहते थे कि कमिश्टर अंकल की इजदत बची रहे क्योंकि उन्होंने जबान दी सी लेकिन उन्होंने परफॉर्म किया ना आज आप सबको तो उनका होस्त बढ़ाना चीह उनके जजबे की तारीज करनी चाहिए मंतरी अंकल, आपसे एक रिक्वेस्ट है आज अजादी का दे और हमें और अरत और आदमी के असामानता की सोच से अजाद होना चाहिए हमें और अरत और आदमी को बराबरी का मौका और दर्जा देना चाहिए ये समाजिक दिवारे गिरा देनी चाहिए